कि नमस्कार आज हम बिये प्रथम वर्ष के हिंदी सहित्य में सुफी काव्य की विशेष्टाओं पर चर्चा करेंगे इसे पूर की विडियो में हम हिंदी संत्य काव्य परंपरा पर विचार्वी मर्ष कर चुके हैं आज सुफी काव्य की विशेष्टाओं पर हम विश्टार से चर्चा करेंगी कि किन विशेष्टाओं के कारण सुफी काव्य परंपरा जो है या सुफी काव्य जो है वो चिरंजीवी है मूर रूप से देखा जाए तो भत्ति की जब धाराओं का विभाजन हो रहा था उस समय संत्य काव्य परंपरा में दो धाराओं प्रभाई हो रही थी एक थी संत परंपरा, संत का विधारा और दूसरी सुफिक अविधारा पूर वीडियो में हमने चर्चा की कि संत का विधारा में कवियों ने ज्ञान मार्ग को अपनाया और सुफिक अविधारा में कवियों ने प्रेम मार्ग को अपनाया एक ज्यान के माध्यम से ज्यान के माध्य पर चलकर इश्वर को प्राप्त करने का की बात करता है एक प्रेम को ही इश्वर कत्व मानता है एक कमानना है कि प्रेम में ही इश्वर है इसलिए हिंदू आख्यानों को अपना विश्य बनाते हुए, हिंदू राजारानियों को अपना विश्य बनाते हुए, हिंदू कहानी और कथानों को अपना विश्य बनाते हुए, सुफी संतों ने प्रेम तर्थ्व को आरोपित कर इश्वर तक पहुँचने का मार्ग परंपरा में जो प्रसम विश्यष्टा आती है वह परंपरागत तथा कालपनिक कथा शुट जैता मैंने आपसे जखर किया कि परंपरागत जो विशे रहे वो थे एतियासे पात्र पौराणिक पात्रों को भी इन्हों ने लिया लेकिन पौराणिक पात्रों को वो इतना अध यहां से हिंदू राजा राणियों की कहानियों को उन्होंने अपना विश्य बनाया और इसका सबसे बड़ा उधान हम देख सकते हैं पदमावत तो जिस प्रकार जायशी में राजा राणियों और रानी पदमावती वह अधमा और परमत्मा के रूप में शित्रिच करते हुए पदमावत का त्रजन किया वो सीधे सीधे प्रेम के मार्ग पर चलकर पिश्वर तक पहुंचने अपने आजदे तक पहुंचने का एक मध्यम बना ऐसा नहीं है कि उस समय में केवल हिंदू राजय राग रानियों को ही विश्व बनाया जाता था मुस्लिम पात्र भी थे क्योंकि ज्यादा सब पुफिस संत मुस्लिम थे इसलिए मुस्लिम पात्रों को लेकर भी उन्होंने उस समय काफिसाई के रचा जिनमें युसुफ चुलेखा लेला मजनु आदी की घटनाएं चरित्र बहुत प्रसित है आगे हम देखते हैं कि एक सुफिक कव्य है मदुमालती जिसकी कथा दक्षिन में दक्षिनी भाषा में अनुवादित होई और गुलसरे इश्ट के नाम से उसको वहाँ पर लिखा गया यानि कथाओं का आदान प्रदान भाषा और ख्षित्र के अनुसार भी होता रहा ऐसा नहीं है कि जो विशे एक जगह ले लिया गया उस विशे को दूसरी जगह नहीं लिया जाएगा उस विशे को दूसरी जगह भी इस्तिमाल किया गया तो कहने का अतात पर है कि जी राजा राणियों की एकही मत्जब के एकही धर्म के एकही सम्परदाएके अलग नहीं किया कहीं चोटी पर एक-दो मिलते हैं जिनमें संपरदाय अलग- départ संपरदाय के नायक नाइक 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 की लेकिन दोनों की प्रेयम की प्रगाड वो धर्म को लएकर । ढर्म के आधार पर नहीं है दर्म कहीं बादा नहीं बनता धर्म के बीच का कोई भी सेटू नहीं है उन दोनों में महत्वर्म तक जो है वो प्रेम है और उस प्रेम को लेकर ही उस ग्रंथ की रश्चना हुई है अन्त में जाके उसक्रंच की नायका यो है वो इसलाम स्विकार कर लेती है तो वो नायका नायक से बाद दियोकर नहीं करती है उसे जबरदस्ती दर्म परिवर्तन नहीं किरवाया जाता है अपी तो वो नायक के प्रती अपना समर्पन और अपने प्रती नायक के समर्पन को द यह ग्रंथ लिखे गए और सहज में बहुत स्लिष्ट कथानगों को लेकर बहुत स्लिष्ट भाषा को लेकर बहुत स्लिष्ट जिसको कहना चीन पेटफान के आधार पर इन कथानगों का निर्मान हुआ है अगला बिंदु आता है आलोकिक या आदर्श्प्रेम की व्यंचना जैसा कि अगे मने पूर में कहा कि तुफी कावे परंपरा की सबसे बड़ी विशेष्टा की कि उसमें प्रेम की व्यंजना हुई है आदर्ष प्रेम की व्यंजना हुई है आलोकिक प्रेम की व्यंजना हुई है लोकिक धरातल पर लोकिक कथानकों के माध्यम से आलोकिकता की और प्रस्थान किया है कभियों ने यानि दो अर्थों में उस साहित्य को लिए जाता है राजा रत्न सेन और राणी पदमावती की कहानी को हम लौकिक रूप में भी ले सकते हैं कि सावान ने राजा और राणी की प्रेम कहानी है तो ही रामन तोता से जब राजा रत्न सेन ने पदमावती के सौंदरे का वर्णन सुना और सुनकर वो उस सौंदरे के वर्णन को सुनकर ही प्रेमा शक्त हो गया राणी पदमावती के प्रती और फिर राणी पदमावती को प्राप्त करने के लिए वो सिंगल दीप चला गया तो सिंगल दीप जाने पर और वहां भी रानी पदमावती को प्राप्त करने तक की जो कहानी है रानी पदमावती तक पहुँचने की कहानी है वो प्रेम है शाश्वत और शद्द प्रेम है और शद्द प्रेम की कहानी को याइस ही ने पदमावत में रस्तुत किया तो प्रेम भी कोई जिसको पक्षपाच वाली बात देखने कर नहीं मिली पात्र चाहे राजनेतिक हो चाहे एतिहासी को लेकिन सहित्य में आकर वो सब का पात्र हो जाता है और यह अलग बात है क्योंकि एक संप्रदाय विश्यस के लोगों ने ही सुफी का व्याधिक लिखा तो जमातवादी दृष्टी कोण जरूर उसमें दिखाई देता है और ततश्ता का जो भाव है वो सपश्ट दिखाई देता है प्रेमा ख्यान का अव्य जो है हिंदी साहित्य में जमातवादी दृष्टी कोण को भी आगे बढ़ाने में साहिक होता है और इसी कारण उसमें तो जिसमें कहना चाहिए कि विधर्मी पन दिखाई नहीं देता एक ही धर्म की बात करते हैं चाहे वो पिंदु कथानक को ले लीजिए चाहे वो मुस्लिम कथानक को ले लीजिए विधर्मी पन उसमें नहीं होता जमात के बाद तक्व को महत दिया जाता है भक्तिकाल के प्र का तत्व प्रमुख होता था से औरौकिक्ता की और स्थान का तत्व प्रमुख होता था मैंने अभी आपको ढFr apparge कि भक्ती से आगे बढ़ रही है एक ज्ञाद मार्गी एक प्रिम मार्गी लेकिन कहीं न कहीं जाकर दोनों तत्व एक होते हैं और दोनों मार्ग होकर ही भक्ती की प्राकाश्ठा पर पौंच देगा चाहे हो प्रत्यक्ष edad प्रत्यक्ष रूप से दोनों का प्रभाव एक दूसरे में देखा जा सकता है तीसरा बेंदू इसमें आता है विशेष्टा आती है मानवी खरदय की शुक्ष्म भावत औरंगों का अंकन इस काल के साहित्य में या सुफी काव्य में देखने को मिलता है और मानव चुकी प्रेमाख्यान है और प्रेम मानव खरदय की सबसे शुक्ष्म भृति है उसके बिना मानव की मानव होने की कलपना नहीं की जा सकती प्रेम कत्व मानवियता का एक मानव जाये तो लक्षन है गुन है जो उस साल के साहिते में साफ इसपश्ट दिखाई देता है और उसी को हाला कि उसके साथ ये अलग बात है कि इर्शा, द्वेश, कपट, दयासा जैसे जो तत्व हैं उस स्वाभावी कुरूप से मनुश्य में जानित होते हैं प्रेम के साथ ही ये पैदा होते हैं और प्रेम के साथ-साथ ये चलते रहते हैं हम लौकिक जगत में भी देखते हैं प्रेम के साथ गिर्शा, द्वेश, ये सारी चीज़े साथ चलते हैं तो यहीं चीज़ सुफिक अभियों ने भी अपने साहिते में सहस्ता से िस्टा मानी जाती है कि नाइका का एची जौर протाते हैं कि प्रेम में चयोग से अधिक वियोग को महत्त दिया गया है तो है वह वियोग में भर कर आता है तो समय मिलने के विए और वो तरफ आठों के आधम से यह और आधक्षा उसी तरह प्रियेसी या प्रिये अपनी प्रियेसी अजवा प्रियेसे मिलने के लिए जब अंदर की तरफ को आँखों के मध्यम से आंसों के रूप में बाहर लाता है तब वह प्रेम की प्राकाश्ठा होती है और वह प्राकाश्ठा हर प्रियेसी को अपने जीवन काल में एक बार उस नदी से बहना ही बहना पड़ता है तो सुफिक वियों ने कोई नई बात नहीं करे एक स्वाभाविक मनुवर्ति जो है प्रेम के साथ जो जुड़ी हुई है उस स्वाभाविक मनुवर्ति को उन्हों ने समाज के सामने अपने काव्य के रूप में प्रस्तुत किया है यह विरह का जो भाव है इस भाव को सहजबन में सबने स्विकार भी किया है अगली जो विशिष्टा इस साहतिकी है वो है वर्णनात्मक्ता देखिए शुरू से जिब हम बात करते आ रहे हैं तब यह किसी भी बात को संकेत रूप में नहीं कहना उसको विस्तार से कहना नाइका के सौंदरे का नक्षिक वर्णन करना केवल यह कह देने वर्मात्र से नाइका के सौंदरे की व्याख्या नहीं हो जाती है कि नाइका बहुत कुशुलत है बलकि उसका नक्षिक सौंदरे वर्णन जो होता है वो उसका नाइका का वर्णन होता है तो वर्णन अत्मक्ता का जो तत्व इस काव्य में दिखाई देता है वो बहुत मैथ तो कौन है नक्षित वर्णन इसमें आ जाता है और इसमें कभी की कला प्रेमा विविंजना विशारत का कला के पती उसका समरपन भाव वो स तारव, एक साथ दिखाई देता है इसके साथ तार प्रक प्रकर्थी का संयोजलर। यानि रस्थ की परिभाथा भावा, विभाव, संयोग, आद्रस त Finnish पत्ती। तो भावा, अनुभाव और विभाव, के तयोग से ही रस्थ की उसके संयोग होती है। तो यहां यह सिद्धान्त बिल्कुल सही स्पष्ठ होता है कि आलंबन और उद्दीपन प्रिये प्रेमिका और प्रकरति इन तीनों के सहमायों जम से ही तीनों के संयों से ही प्रेम तक्व के उत्पत्ति होती है आप कल्प ना किजिए कि कहीं बहुत भेंकर आग लगी हो और वहां नायक भी और नाईका भी हो और सामने सब कुछ जल रहा हो तो क्या उनके मन में प्रेम का भावत्पन हो सकता है लेकिन हरी आली हरी बरी पहाडी तलेटी हो जरने वह रहे हो म्रक कुलाचे भर रहे हो कोईल कूक रही हो सुन्दर सुन्दर फूल खिले हो उनकी खुश्पू से वातावर्ण महक रहा हो अब वही नायक नाईका यहां भी है यहां कल्पना कीजिए क्या अब वे प्रेम तक्तों से विलग हो सकते हैं प्रेम मार्गी कभियों ने इसी चीज को स्पश्ट रूट से अपने कावे मेर्प्रसिपादित किया है कि रतुवर्णम और प्रेम वर्णम माहोल और यक्ति इनके समायुजन से ही प्रेम की उत्तक्ती होती है प्रेम का चित्रन होता है इसलिए प्राक्रतिक जितने भी उपादान रहे जिनमें घटना कार्य पर्व उद्देश वाटिका समुद्र पर्वत आप ज्यादा तर देखिए गया कि जितने सुफिक आभिय पन घट पर जाना नदी तट पर जाना रित्मों का वर्णन ये सारा सुफी काव्य परंपरा की प्रमुख विशिष्टा थी उतके बिना हम उसकी कल्पना नहीं कर सकते तो वर्णनात्मत का जो है इस काव्य का प्रमुख गुण है संख्यत में कोई बात नहीं करने पूरा एक लॉजिक देते हुए वो अपनी घटना कर्म को अपनी कठानक को अपनी कठा को आगे बढ़ाते हैं अगला जो बिन्दू है विशिष्टा है वो है अद्भुत घटनाओं का चित्रन इसका अव्यता अनिवारे तपर यानि एक तिरस्म जादू तोना चाहे वो हिंदू धर्म के हो चाहे वो मुस्लिम धर्म के हो चाहे किसी भी तरीके के हो वो सभी की अद्भुत घटनाओं का उसमें समयोजन अनिवारे होता है उसके बिना घटना करम आगे नहीं चल सकता तो जो हम कर पर डा करते हैं कि अप Vanderोज है परियां है जादू है टोना है तो कहान शामनम tray काहणे काम्तर यह जो कावय एक मस्लिम कभी हिंदू कच्छानक को लेकर लिख is है और लिखते वक्त कितना संजीदा होगा उसने अपने संपराय को उठाकर एक तरफ रख दिया होगा जब पदमावत जैसी ने लिखा होगा कितने निर्पिक्ष भाव से जैसी ने पदमावत को लिखा होगा तब जैसी लिखते वक्त एक तरफ अपने आपको रतन सेंड में आरोपित करता है दूसरी तारक अपने आपको वो रहनी पद्मावति में आरोपित करता है उनसे पहले अपने आपको वो हियरा मन तोता में आरोपित करता है या contenido कभी है जो लेख़र है। वो हर पात्र में अपने आपको आरोपित कर देता है वहां उसका संप्रदाय का ही बाधा नहीं बनता तो यह जो समण्वै की भावना है सांस्कृतिक समण्वै की भावना इसमाज को बांधा है और यही कारण है कि आज भी इतने सैक्ड़ों वर्सों बाद भी यह साहित काल जही है आज भी हमें से बहुत सरद्धा और सम्मान के साथ देखते हैं कहीं भी संपरताय का टक्राओ इस साहित में दिखाई नहीं देता हर संपरताय का सम्मान सिस्थ में किया गया है प्रेम काज्यों को केवल शुद्द प्रेम काज्यों को उठा कर उन्होंने पर सब्सकिया है अगला आता है भार्तिय फार्शि शुर्प का तो यह सब कल में हुआ है हम भक्तिकाल से ले रे विशेच रूप से बक्तिकाल की ही में बात कर पर आप हु 맞़ कर वा रहा है यह और तो खोड़ा साजी है को स्विकार कर लेता है तो वह Cao तो इस कालके जितने भी कवी रहे वो सांस्कृतिक समन्वे के साथ साथ भारती और फार्सी सिल्फ के मिश्वर्ण के भी गवाहर है जैसे कि महाकाव्यों की विशेष्टा होती है कि सबसे पहले उसमें इश्वंदना होती है इस्तूति होती है फार्सी और मश्वनी शैली में भी यही होता है उसमें भी अपने पेगंबर की प्रशंसा करना खलीपा की इस्तूति करना साहे वक्त की इस्तूति करना गुरू की प्रशंसा करना और हमारे यहां भी यही होता है इश्वंदना करना, थर्फवती वंदना करना, राम वंदना करना, तो यहीं से महाकाद्य शुरू होते हैं, तो दोनों में, दोनों तरें के जो साहित के लिखे गए, उसमें, उसमें इन दोनों का मिश्ण बहुत अच्छा दिखाई देता है, और इसको हम पदमावती से मंदेज, चित्रशाला, उपुवन सब का सुंदर वर्णन दिखाई देता है, और यहीं है कि भारती समन्वें ताको प्रदर्शित करता है, अगला बिंदू है, शंगारेतर रसों के प्रती उदाशिंता, यह बड़ा सुचनी विश्य है, यह भी कह सकते हैं कि बाती और रस प्रदान हैं, विशेख ही प्रेम तत्व प्रदान हैं, तो शंगार के अलावा किसी दूसरे रस की कलपना नहीं कर सकते हैं, शंगार की अधिकता रही है, और शंगार में भी विप्रलंब संगार की ज्यादा अधिकता रही है, विप्रलंब संगार को बहुत अच्छे से प कम ही पाए जाते हैं वीर रख भी कहीं कहीं दिखाई देता है लेकिन श्रंगार रख अधिक है अगरा बिंदु इस सहज सरल तथा स्वाभाविक भाशा का प्रियोग आप देखिए उस काल में अबदी भाशा का प्रभाव था तादमी ब्रजी भी थी और संस्कृत निश्र भाशा भी थी जायशी पदमावत के काल खंड में ही राम चरित्र मानस लेखी गई तुलती दारा दोनों की भाशा को अगर हम लें दोनों की भाशा का तुलनात मकध्धन करें तो जायशी की भाशा समाज के ज़्यादा नजदी ज्यादा सरल है बजाए राम चरित्र मानस की भाशा की क्योंकि राम चरित्र मानस की भाशा में तुलती ने अपने संस्कृत ग्यान को आरूपित करने का प्रयास किया और शब्द भंदार बहुत अजिक शब्द भंदार था तुलती के पास अपने सारे शब्द भंदार को बहुत सहज अवधी में अपने बात कही अपने कथान को आगे बढ़ाया तो लोगों तक पहुँचा। uden और दक्षिन नज मेन जाकर दक्षिनी प्रभाव दिखाई देता है लेकिन अवधी के भाव को दक्षिनी वालों इप स्विकार में एक उस समय में दक्षिनी में लिखे गए जो ऐसुनka प्रभाह विरहाई है जितना इस पहले इस तरफ लिखए गए सुफिसिंद्ध साध्य परमप्रा का प्रभाव रहा इस पंदर में डॉक्टर रामकुमार वर्मा का कहना है कि जो अवधी प्रेम काव्य में प्रयूक्त है वह अक्ट्यंत सरल और सभावेक है वह जन समाज की बोली है संस्क्रित के कठिन समाज वह दुरूश अदलिया उसमे नहें परक्सित रखता है कि साहिटग प्रेम काव्य की सबसे बड़ी देन है ये प्रेम का तक सबसे बड़ी देन है देखिए एक हम निमानास और एक जाय थि edge पर होगमाज लेकिन भाषा में बहुत अंतर है राम चुरुत्र मानस शुकी मानों के हदाय के साथ जुड़ी है मानों की भावना के साथ जुड़ी है एक बहुत बड़े संप्रदायक की भावनां के साथ जुड़ी है इसलिए राम चुरुत्र मानस जन जन तक पहुंची लेकिन भाषात् ना करें तो जो जायती की पर्मावत है वो बहुत से श्रचना माने जाती है अगला मिंदू है वो छंद और अलंकार का विद्धान है सुफी कावे पर्माव में विशे शूट से तो दोहा और चुपाई छंद ही देखने को मिलता है लेकिन इसके अतिरिक सवयया पलवंगम बरवे आदी छंद भी देखे जा सकते हैं दक्षिनी में मसद्वी शैली में कावे रचा गया और कहीं जब विशे परिवर्तन होता है तो शेर के माध्यम से वो अपना कथा परिवर्तन और विशे परिवर्तन करते हैं अलंकारों की यहां तक बात है